iLawTalks चैनल पर मैं डॉक्टर इरशाद खाना में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। मित्रों, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि एक सामान्य वर्ग के व्यक्ति के ऊपर अगर अनुसूचित जाति जनजाति एक्ट के तहत अगर धारा लग जाती है तो इस धारा को कब निरस्त किया जा सकता है। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ उननबे भारतीय दंड विधान की एक मूल विधि है। ये कानून उन व्यक्तियों के विरुद्ध अपराध होता है, कारित होता है, जो व्यक्ति अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के सदस्य नहीं है एवं उक्त वर्ग के व्यक्ति पर अत्याचार करते हैं। यानी अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम जो है वो भारतीय दंड संहिता की ही एक मूल विधि है और ये ऐसे व्यक्तियों के ऊपर लागू होती है जो कि SC एसटी का नहीं होता है और सामान्य वर्ग का होता है, लेकिन वो अगर अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के लोगों के ऊपर कोई अत्याचार कारित करता है तो फिर ये अधिनियम उनके ऊपर लागू होगा। इस कानून के सभी अपराध संज्ञेय एवं आजमानती अपराध के होते हैं और इसमें अग्रिम जमानत भी मुश्किल होती है। प्रश्न ये है, सवाल ये है कि किस सामान्य वर्ग का व्यक्ति, अगर कोई सामान्य वर्ग का व्यक्ति है जो कि SC एसटी वर्ग का सदस्य नहीं है, उस पर पुलिस की एफआईआर में अनुसूचित जाति एवं जनजाति अधिनियम की धारा के अंतर्गत अगर मामला कायम हो जाता है, दर्ज हो जाता है, तब उसे न्यायालय द्वारा कब निरस्त किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट का इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है, डिसीजन है। पाटन जमाल वाली बनाम आंध्र प्रदेश राज्य। क्या था मामला, हम उसको समझ लेते हैं। इस वाद में, इस मामले में एक महिला आरोपी पर तीन सौ छिहत्तर उपधारा एक बलात्कार का आरोप लगाती है एवं आरोपी के विरुद्ध अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा तीन उपधारा दो पाँच के अंतर्गत भी मामला कायम होता है। यानी एक महिला है, उसने बलात्कार का आरोप लगाया है तो आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर उपधारा एक के अंतर्गत तो उसका, उसकी कायमी हो गई है, लेकिन चूँकि महिला जो है वो अनुसूचित जाति जनजाति के अंतर्गत आ रही थी तो उसके ऊपर इस एक्ट की धारा तीन उपधारा दो भी लगाई गई और इस पर भी कायमी हुई। आरोपी व्यक्ति ये साबित करने में सफल हो जाता है कि वह ये नहीं जानता था कि पीड़ित महिला विशेष वर्ग की थी, यानी SC एसटी की थी, ये उसको नहीं पता था। इस वाद में उच्चतम न्यायालय द्वारा ये अभिनिर्धारित किया गया कि अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस की धारा में आरोपी को तभी अपराधी माना जाएगा जब वह अपराध करने वाले व्यक्ति आरोपी को ये पता हो कि पीड़ित व्यक्ति अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति वर्ग का सदस्य था। अगर वो ये नहीं जानता तो उस व्यक्ति पर अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस की धाराओं के अंतर्गत मामला नहीं बनेगा। यानी सुप्रीम कोर्ट का एक सीधा सा डिसीजन था। उन्होंने ये कहा था कि ये एक्ट, ये अधिनियम आरोपी के ऊपर तभी लागू किया जाएगा जब आरोपी इस बात को जानता था कि वह महिला जो है वो SC st की थी। अब यहाँ पर आरोपी को नहीं पता था, उसने इस बात को साबित कर दिया था, रेप किया है उसको उसने एक्सेप्ट किया था, लेकिन महिला अनुसूचित जाति जनजाति के अंतर्गत आती है ये उसको नॉलेज नहीं था, ये वो साबित कर चुका था। तो न्यायालय ने कहा कि रेप का आईपीसी के अंतर्गत तो अपराध बनेगा, लेकिन इस एक्ट के अंतर्गत उसके ऊपर कोई मामला नहीं बनेगा। तब न्यायालय ने आरोपी को भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर एक के अंतर्गत दंडित करने का निर्णय दिया और अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा के दंडादेश को निरस्त कर दिया था। तो अगर एक महिला जो कि अनुसूचित जनजाति की है और उसके साथ कोई अपराध कारित हुआ है या अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों या SC st के व्यक्तियों के साथ अगर सामान्य वर्ग के व्यक्तियों द्वारा कोई अपराध कारित किया जाता है तो वो अपना बचाव कैसे कर सकते हैं, वो इस केस के माध्यम से बताया गया है। सुप्रीम कोर्ट का ये एक महत्वपूर्ण जजमेंट है जिसमें ये कहा गया था कि आप SC st व्यक्ति के साथ अपराध कर रहे हो, इस बात का आपको नॉलेज नहीं था कि वो एक विशेष वर्ग का, यानी आपने अपराध तो किया है, आपने उसको एक्सेप्ट किया, तो आपके ऊपर भारतीय दंड संहिता की धाराओं के अंतर्गत केस चलेगा। अगर आपको ये नहीं पता था कि जिस व्यक्ति के साथ आप अपराध कारित कर रहे हैं वो SC st विशेष वर्ग का था, तब आपके ऊपर वो धाराएं नहीं लगेंगी। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण डिसीजन है। मित्रों, iLawTalks चैनल के वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, लेटेस्ट लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।